दोस्तों आज Whatsap ने खुद अपने यूजर्स के लिए चार न्यू अपडेट किए हैं। उन्होंने स्टोरी के थ्रू स्टोरी के थ्रू ये चार अपडेट्स के बारे में उन्होंने यूजर्स को बताया है। जी हाँ दोस्तों, जैसे हम अपनी स्टोरी लगाते हैं Whatsap पे, यानी कि स्टेटस लगाते हैं Whatsap के, सेम टू सेम दोस्तों यहाँ पर Whatsap ने अपने यूजर्स के लिए सेम टू सेम चार अपडेट इसी तरीके से अपने यूजर्स को बताया है दोस्तों। और दोस्तों आखिर वो अपडेट क्या है इस video में आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं दोस्तों, यहाँ पर दो हफ्ते पहले Whatsap ने अपनी नई प्राइवेसी पॉलिसी लॉन्च की थी दोस्तों। उसके तहत आपका जो डाटा है दोस्तों फेसबुक पर शेयर किया जाएगा। इसके कारण दोस्तों जो Whatsap का जो काफ़ी काफ़ी नुकसान हुआ है। जी हाँ दोस्तों, आखिर वो क्या नुकसान है जो उनको सहना पड़ रहा है दोस्तों, इस video में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों video को एंड तक जरूर देखिए। चलो दोस्तों जल्दी से हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनीश कुमार और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल techgyan. दोस्तों आज की एक और नई इंटरेस्टिंग video में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों इस video में जैसा कि मैंने बताया, इस video में हम बात करने वाले Whatsap के चार न्यू अपडेट के बारे में जो अभी उन्होंने अपने स्टोरी के थ्रू अपने यूजर्स को बताया है। जी हाँ दोस्तों, आखिर वो अपडेट क्या है दोस्तों, यहाँ पर आप जैसे जानते होंगे जो Whatsap की न्यू प्राइवेसी पॉलिसी थी वो आठ फेब तक, मतलब आठ फेब तक डेडलाइन थी, मतलब आठ फेब तक अगर आप एग्री नहीं करते तो आप Whatsap यूज़ नहीं कर पाओगे, यानी कि आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों जो डेडलाइन थी वो एक्सटेंड कर दी गई पंद्रह मई तक। अब आप एग्री करें या ना करें, पंद्रह मई तक आपका जो Whatsap है वो चलेगा। जी हाँ दोस्तों, इसकी एक्सटेंड क्यों की दोस्तों, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर Whatsap का काफ़ी सारा नुकसान होता है, क्योंकि यहाँ पर जो दोस्तों यूजर्स हैं वो अपना जो डाटा है शेयर करना नहीं चाहते फेसबुक पे दोस्तों, इस कारण वो Whatsap को अनइंस्टॉल कर रहे थे और दूसरे ऐप्स पे जा रहे थे, मतलब दूसरा ऐप यूज़ कर रहे थे। वो जैसे सिग्नल हो गया, टेलीग्राम हो गया, उन ऐप्स को यूज़ कर रहे थे और Whatsap को अनइंस्टॉल करते थे। इसके कारण दोस्तों Whatsap का काफ़ी सारा बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। इसी कारण दोस्तों उन्होंने अपने आज अपने स्टोरी के थ्रू अपने यूज़र्स को चार अपडेट किए हैं। अपडेट क्या है मैं बताने बताता हूँ दोस्तों। मैंने उन अपडेट्स का स्क्रीनशॉट ले रखा अपने डिवाइस में, चलो मैं आपको बताता हूँ अपडेट्स क्या हैं। दोस्तों जो पहला अपडेट है दोस्तों, जो Whatsap ने अपने यूजर्स को बताया अपनी स्टेटस के थ्रू दोस्तों, ये है we are committed to your privacy. दोस्तों इसका मतलब ये है कि वो आपकी प्राइवेसी का वो सिक्योर रखें, मतलब कि प्राइवेसी को सिक्योर रखेंगे, उनको आपकी प्राइवेसी की चिंता है, मतलब वो इस आपकी प्राइवेसी को लीक नहीं होने देंगे, आपका जो डाटा है, आपको जो पर्सनल चैट्स वगैरह वो लीक नहीं होने देंगे। उन्होंने यहाँ पर खुद यहाँ पर लिखा हुआ, खुद जो अपना स्टेटस अपडेट किया है दोस्तों। ये थी पहला अपडेट। दूसरा अपडेट दोस्तों ये है, Whatsap can't read or listen to your personal conversation as they are end to end encrypted. दोस्तों इसका मतलब ये होता है कि Whatsap जो ये आपका पर्सनल डेटा है, पर्सनल चैट्स है, Whatsap उसको पढ़ नहीं सकता है, उसको रीड नहीं कर सकता, क्योंकि वो एंड टू एंड इनक्रिप्टेड होते हैं, मतलब एंड टू एंड सिक्योर होता है, सिक्योरिटी उसमें लगी होती है, एंड टू एंड कोई पढ़ नहीं सकता। दोस्तों ये Whatsap का दूसरा अपडेट था। दोस्तों तीसरा अपडेट ये दोस्तों ये है, Whatsap can't can't see your shared location. मतलब इसका दोस्तों ये होता है, जैसे आप अपने किसी को अपनी लाइव लोकेशन भेजिए, अपने दोस्त को अपनी लाइव लोकेशन भेजिए, तो वो Whatsap आपकी जो लाइव लोकेशन है वो उसको देख नहीं सकता, आपकी मतलब लाइव लोकेशन लीक नहीं हो सकता। और जो चौथा अपडेट दोस्तों ये है, WhatsApp does not share your contact contacts with Facebook. WhatsApp जो आपका कंटेक्ट्स है, मतलब जो अपने नंबर से उसको शेयर नहीं कर करता फेसबुक के साथ। ये था उनके चार अपडेट्स जो इन्होंने अपने ऑफिशियल अपडेट के थ्रू अपने यूजर्स को बताया है। दोस्तों इन्होंने अपनी यहाँ पर सफाई क्यों दी? दोस्तों इसलिए दी क्योंकि यहाँ पर इनका जो काफ़ी भार, भारी लॉस हो रहा था, इनका काफ़ी नुकसान हो रहा था, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर Whatsap को लोग अनइंस्टॉल कर रहे थे, क्योंकि वो लोग नहीं चाहते कि जो हमारी पर्सनल डेटा है वो लीक हो, हमारा जो पर्सनल डेटा है वो फेसबुक पर शेयर हो, लीक हो, वो नहीं चाहते दोस्तों। इसलिए लोग Whatsap को अनइंस्टॉल कर रहे थे और दूसरे ऐप्स पे जा रहे थे, जैसे टेलीग्राम हो गया, सिग्नल हो गया, जैसे कि मैंने आपकी वीडियो में पहले आपको बता ही दिया। दोस्तों ये थे Whatsap के, इन्होंने आज ही अपने यूजर्स को बताया अपने status update के थ्रू। दोस्तों यहाँ पर भी ये भी न्यूज़ आ रही थी कि काफ़ी लोगों का जो कंटेक्ट है वो लीक हो रहा गूगल पे, इस कारण दोस्तों इन्होंने और ही मतलब इन्होंने जो Whatsap ने अपने जो ऑफिशियल अपडेट्स के थ्रू बताया यूजर्स को कि हम अपनी आपकी सिक्योरिटी का ख्याल रखते हैं, आपकी सिक्योरिटी को मतलब हम भी आपकी सिक्योरिटी को लीक नहीं होने देंगे, इसलिए बताया कि उनके काफ़ी नुकसान होता है। यहाँ पर कोर्ट में भी पिटीशन फाइल हुआ इस प्राइवेसी को लेकर। दोस्तों ये थी आज के Whatsap के चार न्यू अपडेट जो Whatsap ने अपने यूजर्स को बताया अपने status update के थ्रू। दोस्तों वीडियो को मैं यहीं पर एंड करते हैं और उम्मीद करूंगा दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई दोस्तों वीडियो को लाइक करें और दोस्तों अगर आप ऐसे रेगुलर अपडेट्स पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों हम फिर मिलेंगे ऐसी एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।